दोस्तों, कल के लेसन में हम लोगों ने सीखा था WordPad में कट पेस्ट, और आज के लेसन में हम लोग सीखने जा रहे हैं फॉन्ट का जितना एरिया दिख रहा है ना, वो पूरा हम लोग वापस से एक बार करने जा रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी चार नाम लिए हैं, आप भी चार नाम टाइप करके लेना सीक्वेंस वाइज। वापस इसको क्या करो, आईबीएम से सिलेक्शन करो। ओके, आईबीएम से सिलेक्शन करने के बाद एक बार वापस एक बार कॉपी पेस्ट कर लो, दो बार एंटर मारिए, पेस्ट। ओके, उसके बाद में दोस्तों देखो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, पूरे जो टेक्स्ट है उनको सिलेक्शन कर रहा हूँ, फिर यहाँ से Grow Font करूँगा। ओके, उसके बाद में कोई भी एक नाम को सिलेक्शन कर लो। उसके बाद में अगर आपको Bold करना है तो Bold करो, Italic करना है तो Italic करो, Underline करना है तो Underline करो, Strikethrough करना है तो Strikethrough करो। दोस्तों उसके बाद में यहाँ से मैंने बताया था लास्ट टाइम फॉन्ट को बढ़ाना है, कोई भी Font Size बोलते हो उसको, ये Font Size को बढ़ाने के लिए हम लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ पे 72। अगर Grow Font करना है तो और भी आप कर सकते हो। यहाँ पे आपने देखा 72 तक ही वो जो टेक्स्ट साइज़ है आप बड़ा कर सकते हो। 72 लेके के बाद अगर आपको चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, Grow Font का इस्तेमाल करना पड़ेगा। देखो बराबर, फिर कम कम करो। उसके बाद में है Font Colour, जिसको हम लोग टेक्स्ट कलर भी बोलते हैं। देखो अगर मुझे कुछ भी नाम में चेंज करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले सिलेक्शन करना पड़ेगा। वैसे मैं पहले क्या कर रहा हूँ, पहले मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ, उसके बाद में मैं क्या करूँगा, टेक्स्ट में जाऊँगा, टेक्स्ट में जाके कलर चेंज करूँगा। अगर ये कलर मुझे क्या करना है और भी अलग चाहिए, जैसे हमने सीखा था पेंट में कस्टम कलर है ना, वैसे यहाँ पे मोर कलर है ऑप्शन, तो यहाँ पे कोई भी आप कलर को सिलेक्ट करिए, ओके करिए, हो गया। फिर वापस जाइए टेक्स्ट में, इसको आप टेक्स्ट कलर बोलो या Font Colour बोलो, कोई भी बोलो, नाम तो एक ही है। फिर वापस आप मोर कलर पे जाइए, मोर कलर पे जाने के बाद यहाँ पे दिख रहा है custom colour, define custom colours करोगे तो देखो दूसरा भी ऑप्शन ओपन हो गया। इसको सिलेक्शन करिए, यहाँ पे कस्टम कलर का चेक बॉक्स दिख रहा है, वहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद में जो भी आपका कलर आपको सेट करना है वो सेट कलर कर, कर लीजिए। अगर आपको लाइट कलर चाहिए तो लाइट कलर करिए, अगर आपको डार्क कलर चाहिए तो डार्क कलर करके ऐड टू कस्टम कलर के ऊपर क्लिक करिए। उसके बाद में यहाँ पे दिख रहा है कस्टम कलर्स में आ गया ये कलर, फिर उसको ओके करिए, देखो यहाँ पे कलर आ गया। वैसे हम लोग दूसरे शब्द को सिलेक्शन करेंगे आईबीएम से, Bold करेंगे, Underline करेंगे, ओके, Grow Font करेंगे या इससे Font Size से Font Size इंक्रीज करेंगे। उसके बाद में वापस टेक्स्ट कलर में जाइए, टेक्स्ट कलर में जाके मोर कलर में क्लिक करिए और आप क्या करिए, कोई भी कलर चूज करिए, देखो यहाँ पे आ गया। दोस्तों अगर आपको Font Colour या टेक्स्ट कलर नहीं चाहिए, अगर ये शब्द का कलर मुझे नहीं चाहिए, प्रॉपरली ब्लैक चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इसको सिलेक्शन करूँगा, टेक्स्ट कलर में जाऊँगा, लेकिन यहाँ पे ब्लैक चूज नहीं करूँगा, यहाँ पे मैं चूज करूँगा ऑटोमेटिक कलर। जैसे आप ऑटोमेटिक कलर करते हो वैसे ही उस शब्द का कलर ऑटोमेटिकली सेट हो जाता है ब्लैक में।
वापस इस वर्ड को सिलेक्शन कर रहा हूँ मैं और मैं क्या कर रहा हूँ, टेक्स्ट में जाके टेक्स्ट कलर में जाके ऑटोमेटिक करूँगा। देखो वापस से कलर सेट हो गया ब्लैक में। दोस्तों उसके बाद में हम लोग सीखेंगे text highlight colour. Basically text highlighter ये वही होता है जो हम लोग हमारे टेक्स्ट बुक्स में या फिर कोई भी एक बुक में आप हाईलाइट करने के लिए हाईलाइटर अलग से मिलता है, वो जैसे यूज़ करते हैं, बस वैसा ही इस्तेमाल आप ये टूल के साथ आपके जो भी सेंटेंस है इंपॉर्टेंट उसको आप हाईलाइट कर सकते हो। जैसे अभी समझ लो यहाँ पे ये वर्ड मुझे इंपॉर्टेंट है तो मैंने उसको हाईलाइट कर दिया, देखो दिख रहा है, हाईलाइट कर दिया। अगर आपको Text Highlight Colour नहीं चाहिए तो सिलेक्शन करो उस वर्ड को और टेक्स्ट हाईलाइट में जाइए और नो कलर पे क्लिक करिए। वैसे इसको भी करना है, Text Highlight Colour निकालना है। तो दोस्तों अभी दो ही ऑप्शन बचे हैं, एक है Subscript और Superscript. अभी Subscript का मतलब क्या होता है, Superscript का मतलब क्या है, मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अभी ये एच टू ओ जो लिखा है उसका टू कहाँ पे होता है, नीचे होता है ऊपर होता है? नीचे होता है। तो हम लोग देंगे उसको Subscript, उसको क्या देंगे, Subscript. Subscript देने के बाद देखो एच टू ओ प्रॉपरली आ गया। मतलब Subscript का इस्तेमाल कैसे करते हैं ये मैंने बताया। अभी हम लोग जाएंगे Superscript. सुपर मतलब क्या? सुपर मतलब सुपरमैन कहाँ उड़ता है, ऊपर। जैसे हम लोग लिखते हैं ट्वेल्थ टी एच, बराबर ना, फर्स्ट, ऐसा लिखते हैं। दोस्तों ट्वेल्थ का टी एच कहाँ पे होता है, ऊपर होता है, तो उसको हम लोग करेंगे Superscript. सिलेक्शन करो टी एच को और करो Superscript के ऊपर क्लिक। Superscript के ऊपर क्लिक करने के बाद टी एच कहाँ गया, देखो ऊपर गया। वैसे फर्स्ट में एस टी को सिलेक्शन करूंगा मैं, Superscript, देखो कहाँ पे गया। तो दोस्तों आज हम लोग ने सीखा है bold italic underline, Strikethrough, superscript, subscript, text highlight colour, text colour, grow font, shrink font, font family और Font Size. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thank you.